मुझा करेंगे अच्छ के बारे में लिए आज के बारे में लेकिन इसके बारे में बात करेंगे हम किसके बारे में semi circular arch के बारे में बात करेंगे इसके पहले वीडियो में आपने जैसे देखा था मैंने बात किया था 3 hing parabolic arch में comparatively वो ज्यादा important रहेगा parabolic arch semi circular वाला जो रहेगा ये conventional के लिए important रहेगा उसके लिए क्या बोलते है objective लिए उतना important नहीं रहेगा ठीक है तो आज अपन नई topic पर start करेंगे semi circular arch पर कौन सा रहेगा वो 3 hinged ठीक है तो topic है हमारा 3 hinged semi circular arch semi circular का मतलब समझ में आगया होगा कि उसका जो shape जो रहेगा arch का वो parabolic नहीं रहेगा वो कैसा रहेगा half circle रहेगा ठीक है है वो कैसा रहेगा आपके पास half circle रहेगा तो बना के देख लेते हैं फिर उसके components के बारे में जान लेंगे उसके analysis के बारे में देख लेंगे कैसे क्या करना है उसमें तो चलिए सबसे पहले मैं start कर रहा हूँ यहाँ पर अब थोड़ा different arch ले रहे हैं अपन इसका shape कैसा है कुछ इस type का है यह point A हो जाएगा this will be point B this is point A this is point B 3 hinge दो बोल रहा है मतलब यहाँ पर भी क्या हो जाएगा एक और hinge हो जाएगा उसको मैं बोल दे रहा हूँ कौन सा point C ठीक है अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यह आपको parabolic अकर रहता तो मैं कुछ इस type से बनाता हूँ ठीक है लेकिन semi circular है तो मैंने कैसे बनाया कुछ इस type से बनाया है अब अगर मान लीजे यह उसका center है ठीक है यह कैसा उसका center है इसको मैं बोल देता हूँ चलिए यह हो गए आपके पास point O तो since यह semi circle है तो O भी भी कितना हो जाएगा आपके पास radius हो जाएगा O A भी कितना हो जाएगा आपके पास radius हो जाएगा और O C भी कितना हो जाएगा आपके पास यह हो जाएगा आपके पास radius, ठीक है, अब यहाँ पर आप कोई भी टबी loading ले लिजे, external loading, आप चाहो तो यहाँ पर UDL ले लो, लेकिन UDL मैं पहले बता दिया हूँ, उसमें क्या बोलते हैं, अपना parabolic arch में, 3 hinge में आपको UDL का analysis कर दिया था, चलिए मैं मैं यहाँ पर क्या कर लेता हूँ, इस पर मैं point load ले लेता हूँ, कहाँ पर, इस point पर, मैंने point load ले लिया, कहाँ पर crown में ले लिया है, मतलब C point पर मैंने point load लगा दिया, concentrated load लगा दिया, उसका magnitude है, P का, ठीक है, तो चलिए, यहाँ से अपन इसका analysis start करेंगा, चलिए, यहाँ से इसका analysis start करते है, step number one में आपको क्या पताता था हमेशा, क्या find out करने के लिए बोलता था, step number one में आपको क्या find out करने के लिए बोलता था, मैं बोलता था, vertical reaction निकाल लीजे, ठीक है, vertical reaction निकाल लीजे, या फिर आप बोल दो और HB को दोनों सेम ही रहेगा क्योंकि यहाँ पर external कोई horizontal force नहीं है तो H A equals to H B summation F X equals to 0 करोगे तो दोनों side equal and opposite हो जाएंगे ठीक है तो यहाँ मैं V और VB find out कर लेता हूँ तो इसके लिए सबसे पहले summation of M A equals to 0 कर लेंगे चली कर लेते हैं अगर मैं M equals to 2R ठीक है anti clock wise है तो चली को anti clock wise को plus ले रहाँ और P into R को मैं क्या ले ले रहाँ minus plus P into R sorry minus P into R equals to क्या हो जाएगा 0 तो यहाँ से आपने को VB बताइए VB कितना हो जाएगा आपके पास P by 2 अपट डिरेक्शन में similarly VA भी कितना हो जाएगा आपके पास P by 2 कैसे जब आप summation Fy equals to 0 करोगे तो clear है यहाँ तक आपने दोनों यहाँ पर निकाल लिया कितना है यह VA की जगा कितना आगया यह P by 2 और VB की जगा भी कितना आगया आपके पास this will be also P by 2 ठीक है हम वही सारी चीज़े निकालेंगे हम reaction निकालेंगे हम इसके बाद bending moment के बारें बात करेंगे हम maximum bending moment के बारें भी बात कर सकते हैं ठीक है हम यहाँ पर radial shear radial shear के बारें बात करेंगे और normal thrust के बारें भी बात करेंगे ठीक है तो सबसे पहले V A V B निकाल लिया अच्छा H बताईए तो H कितना हो जाएगा अगर मैं H के बारे में बात करूँ तो H कितना हो जाएगा तो मैं H के लिए क्या बोलता था आप क्या कर लो horizontal thrust निकालने के लिए मैं बोलता था 3 hinge arch है न तो यहाँ पर hinge C पे hinge है तो मतलब C पे hinge है तो इस point पे hinge वाले point पे bending moment कितना हो जाएगा 0 तो हमारे पास एक और equation आगा है कौन सा since C कैसा आपके पास internal hinge है ठीक है तो यहाँ पर moment at C कितना हो जाएगा 0 bending moment आप या तो left से ले लो या तो आप right से ले लो तो अकर मैं left से लिया C point पे bending moment तो कितना हो जाएगा P by 2 into R P by 2 into R minus H into R minus H into R equals to 0 तो यहाँ से आप H निकाल लिए तो H भी कितना आजाएगा आपके पास P by 2 ही आ जा रहे है ठीक है? H भी कितना आ रहे है आपके पास? P by 2 आ जा रहे है तो यहाँ से जो reaction है horizontal 4 जो है, ये भी कितने आपके पास P by 2 और ये वाली जो horizontal reaction जो लगी है ये भी कितनी आपके पास, this is also P by 2 clear है, ये तो आप देखके ही समझ जाते कि symmetrical है center पर load लगा है, तो vertical वाली जो reaction आएंगे, बो दोनों क्या हो जाएंगे half of ले लेंगे, इतना करने की दुरूरत दी था पर फिर भी मैं थोड़ा basic तरीके से बता दिया सारे equations वगर क्या, यूस कर लिए हमने अब क्या करते हैं, चली bending moment निकालते है bending moment मैं बोलो, कोई भी एक x direction में ले लो आप, ठीक है, आप क्या करो कोई भी यहां से, आप यहां से क्या करिए, कोई भी एक x direction में जाएए, x distance पर जाएए, यह x distance पर गया, और यहां पर इस point पर, चली इस point भी आप बोलते रहा हूँ d, इस point पर, चली छोड़िए, d नहीं बोलता हूँ, कोई भी स्टेप नमबर कौन सा आ जाएगा यह, चली यहीं पर लिखता, स्टेप नमबर कौन सा हो जाएगा यह, step नमबर 3, यहां पर मैं बोल रहा हूँ, bending moment at x distance पर, ठीक है, bending moment at, कहां पर निकालना है, x distance from a पर, मतलब मुझे इस point पर, मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है, bending moment कितना आएगा, तो चली यह, section के left में अगर आप देखेंगे, तो दो reaction है, कौन-कौन सी, एक vertical और एक horizontal, तो यह कितना हो जाएगा, p by 2 into x minus horizontal वाला, p by 2 into, ठीक है, इसको मैं अच्छा से लिख लेता हूँ, तो इसको मैं बोल देता हूँ, va into x minus h into y, ठीक है, तो हमें यहाँ पर, क्या मिल जाएगा, हमें यहाँ पर मिल जाएगा, bending moment at x, अच्छा, va और h हमने निकालना है था, कितना है दोनो, p by 2 और p by 2, लेकिन यहाँ पर, यह वाला distance कितना है, x, और यह वाला distance कितना हो जाएगा, y, vertical distance को मैं y ले लिया, horizontal distance को मैं कितना रख लिया, x, तो यहाँ पर हमें यह निकालना पड़ेगा, तो यहाँ से अगर मैं बात करू, va कितना है आपके पास, this is p by 2, चलिए ओल्टा लिख लेता हूँ, m तो यह कितना हो जागा, p by 2, x minus y, bending moment at any x distance, ठीक है, अब मैं को एक बात बताईए, कि यहाँ बर, यह जो x और यह जो y है, parabolic अगर अब हम बात करते थे, तो parabolic में हम क्या करते थे, y का हम direct equation था, कितना था, 4h upon l square, x into l minus x, यह किसके terms में था, जब हम parabolic arch, जब हम analyze कर देते, वहाँ पर, लेकिन यहाँ पर condition क्या आ गई है, यहाँ पर आपके पास कैसा arch है, यह है semi circular arch, तो यहाँ पर आप y की यह वाली value आप नहीं ले सकते हैं, ठीक है, आप यहाँ पर, इसको आप नहीं ले सकते हैं, आपको semi circular arch में देखना पड़ेगा, x और y की distance कितनी है, चली, अब अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो यह वाला मेरा center है, circle का center है, इसको आप पूरा complete कर लोगे, नीचे भी बना दोगे, तो एक complete circle बन जाएगा, जिसका radius कितना है आपके पास, r, यहाँ पर भी r है, और यह भी पूरा कितना है आपके पास, r, तो चली, यहा मैरे पास? radius है, यह भी कितना है, radius है, और यहाँ पर, यह कितना है मैंने, यह कितना ले लिया, मैंने, theta मैंने क्या ले लिया, इसका angle ले लिया, ठीक है, किसी भी horizontal doen theta degree पे, मुझे क्या निकालना है, bending moment निकालना है, उस point में या फिर उस section में, अब मैं क्या कर सकता हूं, कि पते है ठीक है मुझे ये वाले triangle में ये वाले angle कितना है theta hypotenuse कितना हो गया इसमें r चलिए ये वाले triangle को मैं अलग से कर देता हूँ ये वाले triangle को मैं अलग से बना देता हूँ तो आप यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर देख सकेंगे ठीक है ये कितना था आपके पास मैंने किसी ओर डिस्टेंस से मैंने कोई भी एक डिस्टेंस जहाँ पर मैं निकाल करूं बेंडिंग मोमेंट महां से मैंने एक लाइन खीचिये वो कितना है अमने हमारे पास रेडियस है आर मुझे वर्टिकल डिस्टेंस ठीक है य का तो यहां से अगर मैं sin थीटा लिखूं sin theta कितना हो जाएगा मेरे पास y by r तो y कितना हो जाएगा आपके पास r into sin theta y कितना हो जाएगा आपके पास r into sin theta similarly, यहाँ पर मैंने क्या बोला था कि इस point पे यह a point था a से कैसा जा रहा था आपके पास यह कुछ इस direction में जा रहा था ठीक है, ये से कुछ, इस direction में आपको circular arch था, और यहां से हमने ये वाले distance जो लिया था, ये कितना था हमारे पास, x, ये वाले distance कितना था हमारे पास, x, तो इस triangle से, पहले आप में को ये वाली value बता दीजे, इसको अगर मैं बोल देता हूँ, चलिए x dash बोल देता हूँ, ठीक लिजे, तो यहां पर cos theta कर मैं लिखूंगा, cos theta कितना हो जाएगा मारे पास, base upon hypotenuse, x dash upon, तो यहां से x dash कितना हो जाएगा, x dash हो जाएगा हमारे पास, r cos theta, x dash कितना हो गया मेरे पास, r cos theta, तो ये इसको मैं लिख लेता हूँ, ये हो जाएगा मेरे पास, r cos theta, और ये तो center थ तो एंड कितना हो जाएगा यह लेंद। रेडियस हो जाएगा तो मेरा x क्या होगा x होगा मेरा total radius minus r cos theta तो यहां से आप x को ऐसे भी लिख सकते हो r को common लेलिया मैंने तो कितना हो जाएगा 1 minus cos theta तो आपको यह चीज़ ध्यान रखना है कि X की value कितना ही मेरे पस R into 1-Cosθ और Y कितना है मिरे पस R into Sinθ तो आप यहां से लिख सकते हैं आप यहां पे लिख सकते है कि यह जो X है यह X की value कितना ही मेरे पस R into 1-Cosθ ठीक है ध्यान दीजएगा आप यह वाला X मत ले ले लेना ठीक है, आप इसको x मत ले ना, left से जो है, a point से हम कोई x distance बेगा है, ये x है हमारा, और y कितना हो जाएगा, y हो जाएगा हमारा r sin theta, ठीक है, ये दो चीज आप उस triangle से आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, तो x और y आ गया, पर bending moment put करते हैं, तो कितना है हमारे पास, p by 2 x minus y तो ये कितना हो जाएगा, p by 2, x कितना है हमारे पास, r 1 minus cos theta, minus y कितना है हमारे पास, r sin theta, ठीक हैं, तो यहाँ से आप क्या कर लीजे, r को common ले लीजे, तो ये हो जाएगा, p r by 2, अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा, 1 minus cos theta minus sin theta, समझ में आएगा, तो ये क्या है आपके पास यह आपके पास bending moment है कोई भी x distance पर, कोई भी x distance पर आप चले जाएए, सर सेमी सर्कुलर आर्च पर तो आपको यह क्या मिलेगा, आपको उस x distance पर bending moment का जो equation मिलेगा, वो कितना मिलेगा, पी r by 2, 1 minus cos theta minus sin theta, समझ में आया, तो एक और फिर से revise कर लेते हैं, तो यहाँ से हम क्या बोलेते हैं, कि यहाँ से कोई x distance पर जाके, हमें इस point पर क्या करना है, हमें bending moment निगालना है, ठीक कोई point specified नहीं कहा है, तो मैं कोई भी x distance पर जाके ले रहा हूँ, तो इसको मैंने क्या मा और x कितना हो गया, total r minus r cos theta, तो r minus r cos theta, तो कितना हो जागा, r bracket में 1 minus cos theta, तो मैंने उसको put कर दिया यहाँ पर, तो मेरा mx यहाँ पर निकल गया, अच्छा, तो यह तो bending moment निकल गया, किसी भी x distance पर, तो यह कोई x specified value नहीं है, हर एक, अगर आप x का distance change करेंगे, तो यहाँ प बोलू, ठीक है, कि यह तो general equation आगे, bending moment का, मैं आपको बोलू, कोई आप में को ऐसा बताईए, कि सबसे maximum bending moment आपको कहाँ पर मिलेगा, और कितना मिलेगा, ठीक है, तो अपन उसको find out कर लेते हैं, तो अगर मैं आपसे बोलू, कि मुझे maximum bending moment बताईए, step number 4 मैं आपसे मैं बोल करूँ, तो आपको पता है, maxima और minima का जो concept होता है, कोई भी चीज को, कोई भी quantity को हमें maximum उसको निकालना है, value, तो हम क्या करते हैं, उसका derivative लेके, equals to कितना कर लेते हैं, उसको, 0, तो हमें वहाँ से point मिल जाते है, किस point वो maximum होगा, तो हमें यह पता है, कि mx की value है, वो कितन minus sin theta, हमें क्या करना है, maximum proof करना है, तो यह क्या हो जागा, dmx upon d theta equals to, क्या करना है, हमें, 0 put करना है, तो जब मैं इसको 0 put करूँगा, तो क्या हो जागा हमारे पास, pr by 2, 1 minus, नहीं, पहले इसका differentiate करना पड़ेगा, इसको differentiate करिए, तो यह तो आपके बास constant है, इसको बाहर कर द minus, cos theta का differentiation कितना हो जाएगा, cos theta को होता है, minus sin theta, already एक minus है, एक और बार minus sin theta कर देंगे, तो minus minus क्या हो जाएगा, plus sin theta minus sin theta का differentiation कितना हो जाएगा, cos theta equals to क्या हो जाएगा, यह 0, पहले हमें point निकालना पड़ेगा, कि कहां पर आपका maximum bending moment आएगा, फिर हमें वह अली value को put करके, इस general equation में put करके, हमें उसकी maximum bending moment की quantity निकालने पड़ेगे, तो यहाँ से आप theta find out करिए, तो PR by 2 को मैं right hand side लेके चले गया, बचा क्या हमारे पास, sin theta minus cos theta equals to 0, तो cos theta को मैं outside लेके गया, तो sin theta कितना हो जाएगा, मेरे पास, equals to cos theta, तो आप यहाँ से ऐसा भी लेक सकते हो, cos को नीच पाता है, theta equals to कितना हो जाएगा आपके पास, 45 degree, ठीक है, जब आप theta को जब आप 45 degree put करोगे, इसका मतलब time data वहाँ पर कितना होता है, बन, तो यह समझ में आगया आपको, कि जब यह जो theta जो आपने लिया है, horizontal से, मैं किसी भी angle पे, theta पे, मैं bending moment का मैंने equation निकाल लिया, जब horizontal से आप कहा गया है, 45 degree पे जिस point पे आओगे, उस point पे जो bending moment निकालोगे, वो bending moment क्या होगा, आपका maximum bending moment होगा, समझ में आया, point हमने निकाल लिया, theta कितना हो गया, 45 degree हो गया, और जो भी point आएगा, उस point पे bending moment क्या होगा, आपका maximum होगा, ठीक है, तो यह आपको समझ मे आगया, theta की value कितनी है, यह आपके पास, 45 degree, चलिए, यहाँ पर अपन put करते है, when theta equals to 45 degree, when theta equals to 45 degree, general equation क्या था हमारे पास, mx का, general equation यही वाला है, mx का, pr by 2, 1 minus cos theta, minus sin theta, तो यहाँ पर अब यह जो theta जो मिला है, मुझे maximum bending moment निकालना है, तो मैं theta की value कितनी put कर दूँगा, 45 degree put कर दूँगा, तो मुझे यहाँ पर mx की जो value होगी, वो क्या हो जाएगी, वो m maximum हो जाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर मैं put करता हूँ, तो मैं यहाँ बोल देता हूँ, m maximum equals to क्या हो जाएगा, pr by 2, 1 minus cos theta, theta की जगा क्या put कर दूँगा, 45 degree, 1 minus cos 45 degree, minus sin, कितना हो जाएगा यह, 45 degree, put कर दीजिए अब value, value आब put कर दीजिए कितना हो जाएगा, pr by 2, 1 minus cos 45 कितना होता है, 1 by root 2, sin 45 भी कितना होता है, 1 by root 2, तो जाएगा, pr by 2, 1 minus, 1 by root 2 plus, 1 by root 2 मतलब, 2 into 1 by root 2, मतलब 2 by root 2, तो जाएगा, 1 minus root 2, ठीक है, pr by 2, bracket में कितना हो जाएगा, 1 minus root 2, इसका मतलब, अगर मैं bending moment, maximum की बात करूँ, तो minus को मैं बाहर ले लेता हूँ, तो एक कितना हो जाएगा, minus pr by 2, in bracket कितना हो जाएगा, ये, root 2 minus 1, in bracket कितना हो जाएगा, ये, pr by 2, minus of pr by 2, in bracket root 2 minus 1, ये जो value आई है, ये value क्या है आपके पास, ये value है आपके पास, maximum bending moment, कितना है ये, minus pr by 2, root 2 minus 1, तो चलिए, यहाँ से अगर मैं बात करूँ, अब, कि आप मुझे locate करके बताएगे, maximum bending moment, ठीक है, यहाँ पर आप, BMD बनाईए, bending moment diagram बना के दिखाईए हुझे, तो अगर मैं आपको bending moment diagram बना के दिखाया, इस arch का, तो वो कैसा बनेगा, चलिए, देख लेते हैं उसको भी, ठीक है, यह वाली चीज, X और Y बहुत important है, इसको अब अच्छे से note कर लिजएगे, जितने भी चीज बतारों, सारी चीज नोट करिए, चलिए, BMD देखते हैं अपन, तो आपने कुछ, इस type से क्या बनाया, आपके पास, यह point था, this is A, this is B, और यह वाला जो point था, यह क्या है आपके पास, this is C, ठीक है, semi circular है यह, थोड़ा इसको, अच्छे से बना लेना आप लो, यह क्या है आपके पास, this is the center, अब मैं बोल रहा हूँ, center मैं, angle मैं कैसे ले रहा था, मैं horizontal से ले रहा था, देखिए, यह horizontal के साथ बनाया हूँ, मतलब, base से मैं angle ले रहा था, तो जब मैं base से angle लेके, जब यहां पर मैं कित्ता लिया, 45 degree लिया, left से मैं कित्ता लिया, 45 degree लिया, similarly right से भी मैं कित्ता लिया, 45 degree लिया, तो यह वाले जो point है, यह वाले जो point है, चलिए, इसको मैं बोल देना हूँ, D, और यह क्या है आपके पास, E, इस वाले point पर क्या मिलेगा, मुझे सबसे ज़्यादा bending moment मिलेगा, इस वाले point पर सबसे ज़्यादा bending moment मिलेगा, ठीक है, इसको थोड़ा dotted line से बनाते हैं आप ल आएगा, bending moment कैसा आएगा, आपके पास आएगा कुछ, इस टाइप से, ठीक है, देखें, यह D point में मुझे सबसे बड़ी value मिलेगी, similarly E point में मुझे सबसे बड़ी value मिलेगी, और यह A, B और C, यह point क्या है, यह point hinge है, और hinge point की property क्या होती है, hinge joint की जो property होती है, कि यहाँ पर bending moment कितना आता है, 0, तो जो green से मैंने जो बनाया है, वो क्या है, उसका क्या represent कर रहे डियागरम में, bending moment, और C point पे आप देखेंगे, तो C point पे इसका कोई भी magnitude नहीं दिख रहा है, bending moment का कोई भी magnitude नहीं दिख रहा है, इसका मतलब क्या है, इस point पे bending moment कितना हो गया, 0, और आप द कितना निकाला है, कितना निकाला है, आपने M maximum, यहाँ पर देखें, M maximum की value कितनी आई थी, minus P r by 2 into root 2 minus 1, तो आप D और E point पे जो निकाले हैं, यह total bending moment किस में आपका, negative आया है, तो यहाँ पर किस की value कितनी हो जाएगी, इस point की, यह हो जाएगी P r by 2 root 2 minus 1, similarly इस point भी कितना हो यह होगा P r by 2 root 2 minus 1, और इसको आप क्या कर देना, इसको आप shade कर देना, यह क्या आपके पास, यह है आपके पास bending moment, diagram, clear, तो आप देखेंगे, कि आपको यहाँ से base से 45 degree पे आपको, क्या मिलेगा, आपको maximum bending moment मिलेगा, समझ में आया, तो यह क्या था, उसका bending moment था, आपको पहले general equation निकालना पड़ेगा, कोई भी एक x distance पे, और x distance पे आपने general equation निकाल लिया, bending moment का, अगर कोई भी quantity को हमे maximum चाहिए, तो हम क्या कर लेते हैं, उसका differentiate, maximum minimum concept यूज करते हैं, d by d, जिस पी terms पर आपको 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 but since यह क्या है, यह angle पे आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर क्या हो रहा है, angle change हो रहा है, x change नहीं हो रहा है, angular यहाँ पर क्या आ रहा है, changes आ रहे है, तो इसलिए मैं किस के terms में निकालूँगा, d theta के terms में equal to 0 put किया, तो मुझे वहाँ पर theta की value मिल गी, maximum कहाँ पर मिलेगा, और य next हम क्या निकालते है, किसी भी section पर, जैसे इस section पर, अगर मैं cut करूँगा, तो वहाँ पर दो quantity मिलती ही, कौन-कौन सी, तीन चीज मिलती ही, जनरली, एक bending moment, एक आपका radial shear, और क्या मिलते है आपको, normal thrust, तो bending moment तो हमने निकाल लिया, bending moment हमने निकाल लिया, next क्या निकालेंग तो radial shear की अगर मैं बात करूँ, radial shear की किसे denote करते हैं हम, s x से, तो अगर मैं s x की बात करूँ, formula क्या होता है मार पस, v x cos theta, minus क्या होता है मार पस, h sin theta, देखें आप बहुत confused होंगे बार बार इसमें, कि यहाँ पर sin लेने हैं, कि यहाँ पर cos लेने हैं, तो इसलिए यहाँ यह plus लेना है, cos theta लेने हैं, कि sin theta लेने हैं, तो वहाँ पर आप बहुत जादा confused होंगे, ठीके, तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, तो v x क्या होता है आपके पास, shear force, add the section, जिस section पर भी आप बात करूँ, ठीके, तो अभी अगर मैं बात करूँ, तो v x कितना हो जाएगा मेर आप put करिए, तो वह जाएगा, p by 2 into cos theta, p by 2 into cos theta minus h कितना है, p by 2 into sin theta, ठीक है, तो यहाँ से आप देख लिएगे, तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, p by 2 common ले लिया, बचा गया, cos theta minus sin theta, तो आप यहाँ से s x निकाल लिए, कितना है है, p by 2 cos theta minus sin theta, तो यह क्या था यह आप क्यों मिल गया है, क्या है, एक general आपको equation मिल गया, जैसे आपने mx का निकाला था, similarly हमने radial shear का भी निकाल लिया, अब बात करेंगे हैं, अलग-अलग point पे, अगर मैं at a की अगर मैं बात करूँ, तो अगर a की बात करोगे, तो आपके जो slope बना रहा है, वो कैसा बना similarly, c point पे आपके पास, c क्या था, आपका crown वारा point था, c point पे आपके पास, theta कितना हो जाएगा, 90 degree, सबसे पहले करें, मैं at a की बात करूँ, theta कितना हो जाएगा, 0, तो अगर आप s a निकालेंगे, तो s a कितना हो जाएगा, p by 2, cos, theta की जाएगा, क्या put कर दूँगा, मैं, cos 0, minus sin 0 degree, तो आप यहाँ जब put करिये, तो आपको answer कितना मिल जाएगा, आपको answer मिल जाएगा, s a की value कितना हो जाएगी, p by 2, similarly, अगर मैं at c की बात करूँ, at c point की बात करूँ, तो c point में theta कितना है, आपके पास, 90 degree, 90 degree मतलब कितना हो जाएगा, वो, pi by 2, तो यहाँ पर, s c अगर आप निकालेंगे, तो s c की value कितना हो जाएगी, p by 2, cos pi by 2, minus sin pi by 2, तो आप देखें, कितना हो जाएगा, cos pi by 2 कितना हो जाएगा, आपके पास, 0 minus 1, तो आपको पता है, s c पे value कितनी हो जाएगी, आपके पास, minus p by 2, similarly, अगर हमने जो maximum, जो bending moment निकाला था, maximum वाले point पे, at maximum bending moment, theta कितना था महाँ पर, theta था हमारे पास, 45 degree, तो उस point पर अगर मैं, radial shear निकालू, तो वो कितना हो जाएगा, हमारे पास, p by 2, cos 45 degree minus sin 45 degree, तो cos 45 degree कितना होता है, 1 by root 2, sin 45 degree कितना होता है, वो भी, 1 by root 2, आपस में दोनों equal है, तो कितना हो जाएगा, वो, 0 हो जाएगा, तो S की value कितनी हो जाएगा, आपके पास, 0, और यही तो हमें पता है, कि जिस point पे आपका bending moment maximum आता है, जिस point पे bending moment maximum आता है, उस point पे shear force कितना होता है, सबसे minimum, मतलब कितना, 0, तो hence यह वाली चीज़ भी आपके पास, प्रूब हो गई, ठीक है, तो radial shear आप ऐसी ही निकालेंगे, next आपको क्या निकालना है, next आपको निकालना है, normal thrust, ताप normal thrust के लिए आप पहले equation लिख लेंगे, क्या, nx equals to vx sin theta plus h cos theta, और उसके बाद एक general equation निकालने के बाद, आप हर point पे चेक कर सकते कि वहाँ पर nx की value, कित आया था semi circular arch से, थोड़ा उसमें कोई twist रहेगा, तो वाले question को भी आपन अच्छे देल करते हैं, ठीक है, चलिए यहाँ पर एक question दीए आपको, question में आपको कोई figure वगरा कुछ नहीं बताया, आपको बत बोला गया है, 3 symmetrical 3 hinge circular arch, ठीक है, आपके पास कैसे है, एक circular arch है, has a span of 25 meter and a rise of central hinge 5 meter, मतलब जो rise जो होता है, ठीक है, वो कितना आपके पास 5 meter, it carries a vertical load of 100 kN at 6 meter from the left hand, मतलब, क्या बोलते हैं, जो left आला जो point होगा, वहाँ से आपको 6 meter पे कितना लगा है, आपके पास 100 kN का force लगा है, find the bending moment, radial shear and normal thrust at 5 meter from A, तो चलिए सबसे पहले इसका figure बना लेते हैं, ठीक है, figure सबसे साथ में important है, circular arch में, parabolic में तो आप बना लोगे मुझे पता है, circular arch में थोड़ा सा figure को थोड़ा सा importantly आपको देखना पड़ेगा, चलिए सबसे पहले एक circular arch मैंने बनाया, ठीक है, मैंने एक circular arch बनाया, 3 hinge रह, तो यह 1, 2, और यह 3, this is A, this is B and that is C, आपको बोल लग है कि यहाँ पर, total जो इसके पास जो length जो है, total जो length है, total जो length है, वो कितने आपके पास, 25 meter, total length कितने आपके पास, 25 meter, और दूसरी चीज़ आपको बोल रहा है, and a rise of central hinges 5 meter, ठीक है, तो यह जो rise जो है, यह कितने आपके पास, 5 meter है, it carries a vertical load of 100 kilonewton at 6 meter, at 6 meter मतलब, जब आप यहाँ से, कुछ आप 6 meter गए, तो आपको इस point पर, चलिए D point बोल दे रहा हूँ, यहाँ पर आपके पास, नहीं, sorry, आप यहाँ से जब 6 meter गए, तो आपको इस 6 meter पर एक load लगा हुआ है, कितने का, 100 kilonewton का एक load लगा हुआ है, ठीक है, this is 100 kilonewton, कहाँ से, यहाँ से लेकर, यहाँ तक, this is what, 6 meter पर आपका 100 kilonewton का एक force लगा हुआ है, left side से, ठीक है, मतलब point A से, आपको बोला है, find the bending moment, radial shear and normal thrust at 5 meter from A, मतलब, यहाँ से जब आप 5 meter travel करोगे, तो इस point पर, चलिए, इसको बैद D बोलते रहाँ, इस point पर आपको क्या निकालने है, इस point पर आपको निकालने है, इसका मतलब, यह वाला भी, जो आपने यह वाला point लिया है, यह क्या हो जागा, center हो जागा, circle का, तो यह भी radius हो जागा, यह भी radius हो जागा, और यह भी radius हो जागा, जैसे इसके पहले वाले हमने देखा था, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर क्या बोला है, कि आप अगर आप यह वाला point देखोगे, तो यह कितना हो जाएगा, 12.5 meter, just half, यह वाला point भी रेखोगे, तो यह कितना हो जाएगा, अगर आप एक पूरा circle अगर आप बात करोगे, ठीक है, अगर मैं एक पूरा circle ले लिया, तो यह जो arch जो आपको दिया है, इसके पहले आले question में, center से मैंने बताया था, अभी आपको जो बताया है, वो यहां से बताया है, ठीक है, आपको कहां से बताया है, यहां से, मतलब यह वाला point जो है, यह A है, this is your B, and this is your C, तो यहां से यहां 12.5, यह है 12.5, और यह जो दिया है, यह कितना आपके पास, 5 meter, तो इसका center कहां पर आएगा, तो इसका center आजएगा, कहां पर कुछ, इस point पर, देखेंगे, circle में एक अच्छा circle बनाया नहीं, आप इसको अच्छे देर ड्राओ कर कर सकते हैं, कि इसका जो circle जो center जो आएगा, वो कहां पर आएगा, कुछ इस point पर, समझ में आया, तो मतलब, आप इसको, हमें बस ये वाला segment दिया गया, ये वाला जो ACB वाला segment है, semicircular arch का, हमें, वो वाला segment बस दिया गया है, हमें बीच का, जो हमने इसके पहले वाले case में, हमने कहां से discuss किया था, हमने यहां से discuss किया ये वाला, semicircular पूरा ले लिया था हमने, तभी वहाँ पर ये भी radius था, ये भी radius था और ये भी radius था, बट यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर सबकी अलग-अलग, यहां पर length दे दी गई है, तो हम क्या माल लेंगे, हम यहां पर माल लेंगे, कि हमारे पस, जो center है, वो कहां स करूँ, अगर मैं इस side की बात करूँ, तो पहले तो यह थोड़ा circle ठीक से मनाते हैं, ठीक है, थोड़ा सा कुछ इस type का है, अब यहां पर अगर मैं बात करूँगा, तो ये वाला जो point है, ये जो है, ये कितना है हमारे पास, this is your radius, similarly ये जो होगा, ये भी क्या हो जाएगा आपके पास, radius होजाएगा, तो अगर मैं यहां की बात करूँ तो टोटल मिर पास कितना होजाएगा, ये टोटल कितना हो जाएगा, तो आर हो जाएगा, ये टोटल, अगर मैं बनाया, उपर से लेकर नीचे तक diameter कितना हो जाएगा आपके पास 2R हो जाएगा और यहाँ पर में को H की value, rise की value दे दिया गया है, rise कितना दिया है मुझे, H equals to कितना दिया है मुझे, 5 meter, H equals to 5 meter दिया है, तो यह कितना हो जाएगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना हो जाएगा, 2R minus H, clear है, यह कितना हो जाएगा आपके पास from the bottom point से लेकर यहां तक जो base थक है वो कितना हो जाएगा आपके पास 2R-H clear यहां तक अब यह जो length of the chord है इसको मैं AB कोई chord माल लेता हूँ तो length of the chord अगर मैं बोलूँगा length of chord AB वो कितना है मिरे पास 25 meter तो L by 2 कितना है मिरे पास 12.5 और यह L by 2 कितना हो जाएगा मिरे पास यह भी 12.5 हो जाएगा ठीक है तो यह चीज सबसे पहले समाजना जरूरी है कि question में दिया क्या गया है question में radius के बारे में कहीं बात नहीं किया है question में सबकी अलग-अलग value यहां पर देखे रखा है तो आप इसको radius मत समझ लेना किसी भी चीज को कि इसके पहले हमने radius देखा था semicircular arch में बड़ यहां पर radius के बारे में बात नहीं की गई है ठीक है तो एक circle समझ में आया concept समझ में आया है 2 r minus h कैसे आया h यहां पर given है total diameter कितना था 2 into radius यहां पर h कर दिया तो 2 radius minus h करेंगे तो हमें यहां से लेकर यहां तक है height हमें मिल जाएगी clear चली इतना हमें को समझाना था अब यहां से हम क्या करते हैं हमारा analysis part के start करते हैं सबसे पहले क्या करते हैं हम सबसे पहले कोहीं चीज़ करते हैं क्या reactionす करना step number one क्या रहेगा हमें to calculate the reaction चलिए reaction देखते ए पर कित्ती reaction आएंगे ए पर दो reaction आएगा कौन कौन सा वी ए यहाँ पर क्या जाएगा H similarly यहाँ पर क्या जाएगा VB और यहाँ पर क्या जाएगा this is also H चलिए वी ए वी बताईए सबसे पहले क्या कर लेता हूं मैं summation of ma equals to zero कर ले ठीक है तो क्या गया मिलेगा हमें हमें मिल जाएगा VB into चलिए minus VB into 25 plus 100 into 6 और कोई force नहीं equals to zero तो यहाँ से हमें को VB बताईए VB कितना हो जाएगा 100 into 6 divided by 25 तो यह कितना हो जाएगा 24 किलो न्यूटन ठीक है VB आ गया अब अगर मैं VA की बात करूँ तो अगर यह 24 है तो वो कितना हो जाएगा 100 minus 24 तो यह कितना हो जाएगा आपके पास 76 किलो न्यूटन समेशन FI equals to zero करोगे तो VA plus DB किसके बराबर हो जाएगा आपके पास 100 के बराबर तो VA कितना हो जाएगा 100 minus VB मतलब कितना हो जाएगा यह 76 सिमिलली अगर अपन बात करते हैं एच निकालना है तो एच के लिए में क्या बोला था एच निकालने के लिए step number 2 में क्या पता है था हम क्या ले लेंगे moment ले लेंगे hinge पे equals to zero चलिए left से अपन देखते हैं अच्छा बता अब मैं left से लूँगा तो left आला लेना ज्यादा सहीं रहेगा कि right आला लेना ज्यादा सहीं रहेगा क्योंकि left में अब तीन forces आ गई है तो चाहो तो ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगा right में लो तो यह कितना हो जाएगा VB into 12.5 यह कितना हो जाएगा VB into 12.5 minus clockwise negative होता है minus H into 5 minus H into 5 equals to कितना हो जाएगा 0 तो आप यहां से VB calculate करके बताएगे VB कितना हो रहा है आपके पास? तो यहां से आप में को H बताएगे, H कितना हो रहा है? H calculate करिए, 24 into 12.5 divided by 5 कितना हो रहा है आपके पास? 60 kilonewton, 60 kilonewton, तो यहां से आपने निकाल लिए, यह दोनों चीज़ आपने निकाल लिए, अब क्या बच्छा है हमें रपास? अब हमें बोला है कि यहां पर आपको find out करना है क्या? यहां पर आपको find out करना है इसका bending moment, radial shear, normal thrust किस point पर find out करना है आपको D point पे, मतलब यहां से जब आप 5 meter पे आप करोगे, जब आप 5 meter पे आपको लेना है इस point पे bending moment वगरा find out करने ही ह D point पे अगर मैं निकालूंगा D into 5 minus H into कितना हो जागा यह? Y अच्छा, V A बताइए, V A कितना है आपके पास? V A हमने निकाल लिया कितना? 76 into 5 minus H कितना है हमारे पास? H कितना है? 60 into, अच्छा, यह Y D तो हमें नहीं पता है भाई, Y D क्या है? Y D हमें known नहीं है, तो Y D निकालना सबसे बड़ा challenge हो जाएगा यहां पर, ठीक है? पैराबोली का अगर होता? जब हम पैराबोला में बात करते थे, तो पैराबोला में क्या होता था? कि हम Y का सीधा-सीधा equation हमें पता है, 4H upon L square, 4H upon L square, X into L minus X, देखिए, बार-बार इसले बोलता है, सर, आप बोलोगे कि, क्या सार आप हमेशा यह वाला formula लिख लेते हो, अगर मैं बार-बार लिखूंगा तो आपको तुरंत याद हो जाएगा, आपको इसको अलग से आद कर करते हैं, तो बेटर है ना, दो-तीन बार जादा सुन ले, ताकि हम यह वाला equation याद हो जाए, ठीक है, पैराबोलिक इस आर्च में हम यह वाले यह का हम डिरेक्ट निकाल लेते हैं, लेकिन अभी हम यह वाले equation लिख सकते हैं, नहीं, क्योंकि हमाई दिया क्या गया है, हमें निकालना पड़ेगा, तो इसके पहले मैंने आपको y निकालना सिखाया था, लेकिन वो अलग था, y equals to r sin theta या था, उसमें क्या हो रहा था, कि ये भी radius था, ये भी radius था, ये भी radius था, center से बना था, वो आला जो आर्च था, वो यहां से, center से बना था, तो सारी ये भी radius, ये radius, ये भी radius मिल गए थे, तो वहाँ पर y की value कितने होगी था, r sin theta, लेकिन यहां पर आपके पास, जो y जो है, वो center से नहीं है, वो कहां से है, आपके पास, हमें y ये वाला चाहिए, ये वाला, ये जो है, ये y चाहिए, कहां से ये आपका 5 meter x से जो होगा, हमें उसका, हमें क अची है, y point ची है, कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे उसको, चलिए, उसको निकालने के लिए हमें समयना पड़ेगा, थोड़ा से challenging रहेगा, बढ़ अपन देखते हैं, कैसे निकालना है, ठीक है, तो अगर मैं बात करूँ यहां पर, इसको मिटा दूँ किया मैं, इसक circle की काफी सारी property होती है, उसमें से एक property को मैं use करने वाला हूँ, circle का एक property रहेगा, उसको मैं use करूँगा, कि अगर diameter से, उसके center से, जो diameter जो है, वहां से कोई भी अगर एक cord, एक cord जो होता है, यह भी कैसा दिख रहे है मुझे, मैंने क्या लिखा है, यहां पर, एक cord लिखा ह है, तो bisect कर रहा है कर इसके diameter को, तो property of circle के लिए, हमारे पास यह circle था, ठीक है, यह circle था, जिसमें हमने देखा था कि यह हमारे पास क्या है, arch है, और यह क्या है, हमारे पास, center point है, this is A, this is B, and this is C, तो हमने एक चीज़ देखी थी कि, यहां से लेकर, यहां तक, हमारे पास क् Case है, इस point से लेकर, उपर तक हमें rise गिवन है, और यह हमारे पास circle का center है, और total, यह बाला point, टोटल, यहां से लेकर C थी कर, ठीक है, वह क्या है, diameter है, मतलब 2R है, यहा से लेकर यहां तक diameter मतलब 2R है, तो यहां से लेकर, यहां तक कितना हो जाएगा, 2R-H, तो यह कितना हो मतलब L बोल दे रहा हूँ, तो यहां से अगर मैं बोलू यह कितना है आपके पास L by 2, यह भी कितना है आपके पास L by 2, clear, अब यहां से आप समझना कि property of circle क्या आप बोलता है, property of circle, आपके भी बोलता है कि अगर आपके पास एक diameter से, ठीक है, आपके पास कोई cord bisect कर रहा है, bisect कर रहा है, 90 degree बना रहा है कोई भी cord, उसका bisect कर रहा है, तो इसका मतलब जो दोनों आपके पास जो बनेंगे, ठीक है, यह जो आपके पास जो बना है न, यह वाली चीज, इसको मैं बोल रहा हूँ, V1, vertical distance 1, और यहां से लेकर यहां तक इसको मैं बोल रहा V2, vertical distance 2, similarly इसको मैं बोल रहा हूँ, horizontal distance 1, और इसको मैं बोल रहा हूँ, horizontal distance 2, ठीक है, तो property of circle यह बोलता है, कि V1 into V2 equals to क्या हो जाएगा आपके पास, H1 into H2, इसको आप ध्यान रख लिजेगा, कि अगर यह कभी भी हर जागा valid नहीं होगा, अगर diameter से cord perpendicular bisect कर रहा है, तो horizontal into, दूसरा horizontal, this is H1, this is H2, यह दोनों का multiplication और यह छोटा वाल और बड़े वाले का multiplication कहतना होगा, दोनों का कितना हो जाएगा, same हो जाएगा, ठीक है, property of circle है, तो चलिए, यहाँ परकर मैं बात करूँ, तो V1 कितना दिख रहा है आपको, V1 कितना दिख रहा है आपको, H, ठी equals to, H1, जो horizontal length है पहले वाली की, वो कितनी आपके पास, L by 2, into, दूसरा वाला आपके पास, जो horizontal distance है, वो कितनी आपके पास, L by 2, तो यहाँ यह कहाँ सा है आपके पास, यह property of circle से आज चुक है, ठीक है, मतलब, H into 2R minus H, equals to L square upon 4, तो यहाँ से गर अपन बात करेंगे, ठीक है तो यहाँ से मुझे YD निकालना है, इस वाले bending moment को निकालने के लिए मुझे सबसे पहले क्या निकालना है, calculate YD, तो property क्या है हमारे पास, property से हमने देखा, कि H into 2R minus H, equals to कितना हो जाएगा, L by 2 into L by 2, H, rise आपको दे दियागा है, 5 meter का, radius के बारे में आपको पता नहीं है, radius के बारे में नहीं पता है, L कितना दिया आपको, 25 meter आपको दे दियागा है, length of arch, ठीक है, L आपको दे दियागा है, 25 meter, तो यहाँ से आपको आर बता दीजे, R कितना आ जाएगा, आपके पास R कितना आ 10 r minus 25 equals to 25 by 2 into 25 by 2 calculate करें उमें को r बताईए calculate करके में को r बताईए 5 to the 10 r minus 25 equals to 25 by 2 into 25 by 2 r कितना आ रहे है आपके पास मेरे पास जो value आ रहे है 18.125 meter ठीक है मेरे पास जो r की value आ रहे है radius की value आ रहे है 18.125 meter तो यहां से मैंने क्या निकाला इस property of circle से मैंने radius निकाल लिया इस property of circle से मैंने radius तो मैंने निकाल लिया अब क्या करने मुझे यह radius तो मैंने निकाल लिया बट मुझे क्या चाहिए मुझे चाहिए इसका y की distance मुझे क्या चाहिए यहां पर y की distance तो चलिए यहां तक ठीक है I hope यहां तक आपको समझने आया होगा तो हमने यहां पर radius निकाल लिया bending moment निकालने के लिए क्या चाहिए मुझे वो y चाहिए तो चलिए y को calculate करते है अच्छा तो मुझे यह y चाहिए इसको थोड़ा तो और बड़ा बनाएंगा इस इस ए इस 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 बी इस इस सी ठीक है यहां पर कहीं पर आपको क्या हो जाएगा center मिलेगा आपको यहां पर कहीं पर आपको क्या मिल रहा है center और मुझे center से मुझे पता है कि यह क्या हो जाएगा मेरा radius center से यह क्या हो जाएगा मेरे पास radius दूसरी चीज़ अब आपको ये बत है, कि ये वाला distance क्या है, ये वाला distance है मेरा d ठीक है, और ये क्या है मेरे पस, y, this is x चलिए यहाँ से भी अगर मैं देख लो तो ये क्या है मेरे पस, h, कहां से कहां तक, यहां से लेकर यहां तक, इसको मैं बोल दे रहा हूँ, ये मेरे पस हो जाएगा, theta तो अगर मैं, ये वाला, इसकी अगर मैं बात करूँ, इस triangle की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, ये वाला triangle यह triangle के अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो यह वाले triangle में आप मैं को बता सकते हो क्या यह r क्या दिख रहा है आपको hypotenuse ठीक है यह h को भी हटाई जाना ना बना confused हो जाओ ठीक है तो अगर यह hypotenuse है यह angle है तो यह कितना हो जाएगा आपके पास r sin theta हो जाएगा sin theta क्या होता है perpendicular upon hypotenuse तो यह इसकी value अगर आप देखो के तो कितना जाएगा आपके पास r sin theta similarly इसकी अगर मैं बात करूँ इसकी अगर मैं बात करूँ तो यह कितना हो जाएगा r cos theta ठीक है, फूरे वर्टिकल की अगर मैं बात करूँगा, फूरे वर्टिकल की बात करूँगा, तो वो कितना हो जाएगा, आर कॉस थीटा, मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए ये वाला y दिस्टेंस, मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए ये वाला y दिस्टेंस, तो अब म लेकर मैं यहां तक की बात करूUPS तो यह कितना हो जाएगा मिरे पास بنगे यहां से लेकर यहां तक यह कितना है मिरे पास डेटियस R हैं ठीक है रेटियस R है और मैं अगर R यह कितना हो जाएगा this is R fosse you Rme plate है Tos mature Mine r Calvin पास यह वाला total distance मतलब C से लेकर O तक कितना आपके पास radius है minus क्या कर दूँँगा मैं यह वाला triangle का जो height है यह कितना आपके पास R cos theta तो अगर मैं सिर्फ यह triangle से लेकर C तक का distance लोगा तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा R minus R cos theta इसका मतलब कैसे लिख सकते हूँ mean इसको ऐसे लिख सकते हो USDA B1 minus cos theta कहां से कहां तक सिर्फ यह वाला portion ठीके मतलब यह टोटल अगर R है तो अगर मैं सिर्फ यह वाला portion लिख रहं सिर्फ यह वाला portion तो यह कितना हो जो आपके पस H है तो YD कितना हो जाएगा? YD कितना हो जाएगा? यहाँ से लेकर यहाँ तक तो H- R1- cos theta हो जाएगा ठीक है? YD कितना हो जाएगा आपके पस? YD हो जाएगा H- R 1- cos theta यह समझ मैं ढीजिए डेगराम अच्छे दो समझ जीए ठीक है, यहां से मैंने radius ले लिया, उस radius से मैंने angle पे मैंने एक triangle बनाया तो यह कितना हो जाएगा, r sin theta और यह पूरा जो base जो बनाया वो कितना हो जाएगा, r cos theta total, topmost point तक कितना है radius है, तो सिर्फ अगर मैं इत्ती height अगर निकालू तो कितना हो जाएगा radius minus r cos theta तो कितना हो जाएगा r1 minus cos theta अब मुझे y चाहिए, y मतलब यहां से लेकर base तक कितना है वो h है, rise है तो rise minus r1 minus cos theta किया, तो मुझे क्या मिल गया yd मिल गया कितना h minus r1 minus cos theta ठीक है, similarly अगर आप यहां से देखेंगे तो यह कितना आपके पास यह r sin theta है, इसका मतलब यहां से लेकर यहां तक, यह कितना आपके पास r sin theta और यह कितना आपके पास, यह x है और आपको पता है कि यह वाली जो distance है ठीक है, अगर मैं यहां की बात करूँ तो हमें, यह क्या है आपके पास, this is your x and this is your r sin theta, और ये किसके बराबर, ये किसके बराबर है, l by 2 के बराबर है, मतलब कितना, 12.5 के बराबर है, तो मैं यहाँ पर ऐसे लिख सकते हूं क्या, कि यहाँ पर, ये जो r sin theta plus x equals to कितना हो रहा है, r, sin, theta plus x, equal to कितना हो रहा है, 12.5 के बराबर हो रहा है मतलब कितना है, L by 2 के बराबर हो रहा है ठीक है, x मुझे given है x मुझे given है कितना, यहां से x मुझे given है कितना, 5 meter पे 5 meter पे निकालने के लिए बोल है maka WH-2, 5 meter तो यह δो equation आपको समझ में आए कैसे आए तो यहां से आपको यह वाले डागराम अगर आप अच्छे से बनाएंगे तो आपको यह वाले दो equation आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगे ठीक है तो चलिए यहां से अपन देखते हैं तो यह दो equation का use करके हमें क्या निकालना है हमें निकालना है yd और वो yd का use करके हमें क्या निकालना है bending moment निकालना है ठीक है d point पे चलिए सबसे पहले मैं क्या कर लेता हूँ yd निकालने के लिए मैंने r निकाल लिया ठीक है r कितना है 18.1-5 H मुझे given है, H कितना है मार पास rise कितना है 5 meter का 1 minus cos theta अब theta कितना होगा, theta तो नहीं पता है मुझे, तो theta के लिए मैं यहां से निकाल लूँगा, यहां से निकालने के लिए R पता है मुझे X पता है, X कितना है मुझे 5 meter पे, 5 meter पे निकाले है न और L by 2, L पाता है मेरे पास कितना? 25 by 2 करेंगे तो 12.5 आ जागा, तो यहाँ से आप theta निकाल लेंगे, यह theta को आप यहाँ पर put करेंगे, तो आपको क्या मिल जागा? YD आपको मिल जागा, clear? तो चलिए, यहाँ पर आपन दो equation लिख लेते हैं, सबसे पहले, क्या पता है मैंने R sin theta plus x equals to क्या होता है आपके पास? L by 2, R sin theta plus x equals to L by 2, तो इसको put करते हैं, तो कितना हो जागा? 18.125 into sin theta plus x की value कितनी है हमारे पास? 5 meter equals to 25 by 2, मतलब कितना हो जागा यह? 12.5, तो यहाँ से आप मेंको sin theta की value बता है, sin theta की value बता है, और या फिर आप मेंको direct theta की value बता है, theta की आप मेंको value बताएंगे, ठीक है? तो यहाले equation को solve करके, आप पहले मेंको sin theta बताएं, कितना आगा यह? 12.5 minus 5 करेंगे, तो कितना हो जागा? 7.5 divided by 18.125, 7.5 divided by 18.125, तो यह कितना हो जागा? 0.4138, 0.4138 और sin inverse कर दीजे, तो कितना आजागा आपके पास? 24.4 degree, ठीक है? theta कितना आगा आपके पास? 24.4 degree, अब आप यहाँ से yd निकाल लीजे, अब आप क्या करें यहाँ से? yd निकाल लीजे, तो yd का equation कितना है हमारे पास? h minus r 1 minus cos theta, तो यह कितना हो जागा? h कितना है? 5 minus r कितना है? 18.125 into 1 minus cos 24.4 degree, 24.4, तो यहाँ से आपके पास yd का value बताईए. किता रहे? 3.375 meter, ठीक है? थोड़ा सा कच्रा हो गया है, मैं को पता है यह चीज, ठीक है? आप जादा वरी मत करना, थोड़ा सा बस आप यह diagram अच्छे समझ जाएंगे न, तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, यह diagram आप बहुत neat and clean बनाना, ठीक है? मेरे diagram उत्ता अच अच्छे से बनाना, प्रॉपर्टी और सरकल वगरा को आप अच्छे से ध्यान रखेगा, तो YD की वैल्यू कितनी आगे, मैं पास? 3.375, तो यहाँ पर पुट करें, बेंडिंग मोमेंट ले, कितना है है? 76.5 माइनस 60 इंटू 3.375, वैल्यू पुट करके मैं को बताएगे कितना है है? 177.5 किलो न्यूडन मीटर, ठेक है? तो स्टेप नंबर 3 में, आप जैसे की देखें है, स्टेप नंबर 3 में, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम कहां पर हुई हमें? हमें निकालने में हुई यह y को, हमें y को निकालने के लिए हमें क्या लगा? हमें काफी सारी कंसेप्ट को हमें go through करना पड़ा, हमें property of circle देखा, हमने property of circle देखा, वहां से हमने क्या निकाला? आर निकाला, फिर उसके बाद हम क्या क्या रहे? हम यहाँ पर diagram से हमने देखा कि हमारे diagram से यह वाला equation बन रहा है, ठीक है? यह equation को याद करने की जरुवत नहीं है, आप वो diagram अच्छे से बनाएंगे तो आप वो समझ में आ जाएगा, कि यह वाला equation कैसे आया? दूसरी चीज एक और diagram से हमें एक और equation मिल गया, yd का, वो कितना मिल गया हमे? yd equals to h minus r 1 minus cos theta, तो पहले वाली equation से आप theta find out करेंगे और वो theta को आप यहाँ पर put करके, आप yd निकाल लेंगे और yd को आप यहाँ पर put करेंगे, तो आपको क्या मिल जाएगा? md आपको यहाँ पर असानी से म बिल जाएगा, next क्या करने, next आपको निकालना है, क्या निकालना है आपको? radial shear, तो radial shear और normal thrust आप निकालना है, radial shear का formula क्या हो जाएगा? vx cos theta minus h sin theta, ठीक है? तो आप radial shear निकालनेगे, उसके बाद आप normal thrust भी आप असानी से निकाल सकते, कौन से point पे निकालना है आपको? d point पे निकालना है, ठीक है? तो इसको आप बहुत अच्छे से note करिए, और इसके बाद, दो quantity आपको निकालना है, sx और nx, और उसको आप comment करके बताए, उसकी value कितनी आई है, ठीक है? चलिए, thank you.